Welcome to GNB HONS CLASSES. आज की इस वीडियो के अंदर हम histology of testis के बारे में देखेंगे। जैसे कि आपको पता होगा testis जो होता है वो प्राइमरी सेक्स ऑर्गन होता है मेल के अंदर। प्राइमरी हम क्यों कहते हैं? क्योंकि यहाँ से स्पर्म प्रोडक्शंस होता है, इसलिए हम उसको प्राइमरी कहते हैं। स्पर्म प्रोडक्शंस के अलावा यहाँ पर भी कुछ हार्मोन सिक्रेशंस भी उनकी फंक्शंस होता है। तो ये देखेंगे testis की लोकेशंस कहाँ होता है। जैसे हमने फीमेल में बात किए थे, फीमेल में ओवरी कहाँ पे होता है? एब्डोमेन यानी कि लोअर बेली के अंदर होता है। लेकिन मेल की केस में testis क्या होता है? एक्स्ट्रा एब्डोमिनल होता है। बेली के अंदर आपको देखने को नहीं मिलेगा, एक्स्ट्रा एब्डोमिनल प्रेजेंट रहता है inside a sac like structure. उस सैक लाइक स्ट्रक्चर को हम बोलते हैं स्क्रोटम। ठीक है, तो यहाँ पे क्वेश्चन आता है कि क्यों, why the testis is present outside of the abdominal cavity? क्योंकि testis में जो स्पर्म प्रोडक्शंस हो रहा है, स्पर्म प्रोडक्शंस के लिए दो से टू से two point five degree temperature less चाहिए than that of our temperature. जैसे कि आपको पता होगा हमारे बॉडी टेम्परेचर तो थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस कंस्टेंट रहता है, तो उनको वहाँ से दो से ढाई डिग्री टेम्परेचर लेस चाहिए। क्या एनवायरनमेंट के टेम्परेचर हमेशा यानी कि थर्टी फोर पॉइंट फाइव से थर्टी फाइव डिग्री रहता है? नहीं रहता है। गर्मियों के दिन तो मतलब कि फिफ्टी फाइव डिग्री हो जाता है, ठंड के मौसम पे तो कहीं कहीं पे बर्फ़ गिरने लगता है। तो इसलिए जो स्क्रोटल सैक होता है, जो स्क्रोटम होता है, उनके पास कैपेसिटी रहता है कि वो testis की जो टेम्परेचर है, इंटरनल टेम्परेचर है, उसको थर्टी फोर पॉइंट फाइव से थर्टी फाइव डिग्री सेल्सियस में मेंटेन करके रखेगा। यहाँ पर कुछ मसल्स पाया जाता है, ठीक है, डार्टस मसल्स वगैरह, जो कि क्या करता है, testis की टेम्परेचर को मेंटेन करता है। क्लियर है? अच्छा, इसलिए वो स्क्रोटल सैक के अंदर होता है, outside of the abdominal cavity. ठीक है, testis male reproductive systems बोलेंगे तो आपको प्राइमरी सेक्स ऑर्गन testis आ जाएगा। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हो testis है, उसके ऊपर जो है ये epididymis है, यहाँ पर vas deference इस तरह से गया है। फिर यहाँ पर फिर इजैकुलेटरी डक्ट है, seminiferous tubules है, बहुत सारे ट्यूबुल्स है। ठीक है, वो होते हुए फिर इस, इस तरीके से यूरेथ्रा के थ्रू कनेक्टेड हुआ है, स्पर्म बाहर आ जाएगा। मेल के केस में sperm and urine pass out होने के लिए एक ही ओपनिंग रहता है। ठीक है, आज हमारे फोकस रहेगा सिर्फ और सिर्फ testis के ऊपर। ठीक है, तो जैसे यहाँ पे पिक्चर में आप देख सकते हो, तो testis जो होता है एडल्ट testis फोर से फाइव सेंटीमीटर रहता है। उनकी जो शेप और विड्थ की बात करेंगे दो से तीन मीटर सेंटीमीटर रहता है। Testis हैज टू फंक्शन, एक तो स्पर्म प्रोडक्शन करेगा इसलिए उसको हम प्राइमरी सेक्स ऑर्गन कहते हैं, दूसरा वो होता है क्या, आपकी हार्मोन प्रोडक्शन करेगा। ठीक है, अच्छा, हम यदि टीएस देखेंगे यानी कि इस तरीके से testis आपने देखा है, ठीक है, यदि आप उसको ट्रांसवर्सली ऐसे कट करोगे तो आपको क्या नजर आएगा, देखिए testis की जो आउटर कवरिंग रहता है उसको हम बोलते हैं tunica vaginalis. Vaginalis लिखा है, आपको लगेगा कि फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम्स के पार्ट है, नहीं, ये मेल रिप्रोडक्टिव है। सबसे आउटर कवरिंग जो होता है tunica vaginalis रहता है, उसके नीचे जो कवरिंग रहेगा हम उसको tunica albuginea कहेंगे। देखिए एक हैंडमेड डायग्राम है, tunica vagina, ये, ये, ये जो दिख रहा है आपको ये येलो कलर में, ये आपको क्या है, tunica vaginalis है, ठीक है। ये एकदम आउटर कवरिंग है। tunica vaginalis जो होता है ये कम्प्लीटली testis को कवर नहीं किया है, वो एंटीरियर पोर्शंस में किया है, ठीक है ना, फ्रंट मतलब कि पीछे वाले में नहीं है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये वाला जो हिस्सा है, ये वाला, ठीक है, यहाँ तक ये कवर किया है ट्यूनिका। जस्ट उनके नीचे जो होता है tunica albuginea होता है, और एक ट्यूनिका वास्कुलर लेयर भी होता है, ठीक है। अच्छा, जो tunica albuginea होता है उसके अंदर यदि आप देखोगे आपको 250 ऐसे लोब्यूलर स्ट्रक्चर नजर आएगा। थोड़ा मतलब कि विजुअलाइज करने की कोशिश कीजिए, जैसे संतरा होता है ना, ऑरेंज, ऑरेंज होता है, आप ऐसे सोचिए, आप उसकी कवर को निकालोगे, ऑरेंज कलर की कवर होता है उसको निकालोगे tunica vaginalis, उसके बाद एक पतली सी मतलब कि कवर रहता है, ठीक है। उसके बाद ऑरेंज की जो हर एक हर एक चीज़ें रहता है ना, हर एक इस तरीके से, तो टेन, टेन के आसपास इस तरीके से रहता है, हम उसको खा लेते हैं, समझ रहे हो ना। इसी तरीके से लोब्यूल्स होता है। थोड़ा आपने विजुअलाइज करने की कोशिश कीजिए ताकि आपको अच्छा रहेगा समझने के लिए। तो इस तरीके से रहता है। क्लियर हुआ आपको? ये लोब्यूल्स है, यानी कि एक testis के अंदर आपको कितना लोब्यूल्स दिखने को मिलेगा, 250 लोब्यूल्स दिखने को मिलेगा। क्लियर है? हर एक लोब्यूल्स के अंदर आपको एक से लेकर तीन seminiferous tubules देखने को मिलेगा। क्या? seminiferous tubules, यानी कि पाइप जैसे स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलेगा। एक भी हो सकता है, दो भी हो सकता है, तीन भी हो सकता है, ठीक है ना। कुछ में एक होता है, कुछ में दो पाए जाते हैं, कुछ में तीन होता है, ठीक है ना। यहाँ पे आप जैसे दिख सकते हो। तो एक testis में यदि 250 लोब्यूल्स है, दूसरे testis में भी 250 लोब्यूल हो जाएगा। कुल मिलाकर टेस्ट लोब्यूल की नंबर कितना है, 500 है। एक testis में थ्री है तो 250 फिफ्टी इंटू थ्री आप इस तरीके से कैलकुलेट कर सकते हो, ठीक है। अच्छा, तो ये हो गया tunica vaginalis एंड albuginea, जो सबसे बाहर है वाजाइनलिस, अब उसके अंदर होता है, made by fibrous dense irregular connective tissue से बनी हुई है। This layer forming septa that divide the testis into series of internal compartment, जिसको हम लोब्यूल कहते हैं। तो कितना लोब्यूल प्रेजेंट है हमने बात किया, 250 लोब्यूल्स इस तरीके से प्रेजेंट है। हर एक लोब्यूल्स के अंदर आपको एक से लेकर तीन seminiferous tubules देखने को मिलेगा, ठीक है। हाईली कॉइल्ड seminiferous tubules होता है। जो seminiferous tubules होता है, हमने बात की है इस तरीके से ये हाईली कॉइल्ड होता है। इस ट्यूबुल्स की यदि आपने इस तरीके से कट करोगे कहीं पे तो आपको ऐसे सर्कल नजर आएगा। इसमें यदि हम बात करेंगे यहाँ पे जो स्पर्मेटोजेनेसिस है, यानी कि जो स्पर्म बनने वाले प्रोसेस है, वही seminiferous tubules के अंदर ही होता है। seminiferous tubules में आपको दो तरीके के सेल्स नजर आएंगे। एक तो होता है जर्मिनल एपिथेलियल सेल्स, यानी कि जर्म सेल्स होता है जहाँ से मेयोसिस सेल डिवीजन होने के बाद स्पर्म प्रोडक्शन होगा। उसके बाद और एक ग्रुप ऑफ सेल्स रहता है जिसको हम बोलते हैं Sertoli सेल्स। क्या बोलते हैं? Sertoli सेल्स। बहुत इंपॉर्टेंट है ये नाम, आप याद रखिए। seminiferous tubules के अंदर आपको जर्मिनल सेल्स देखने को मिलेगा एंड Sertoli सेल्स देखने को मिलेगा। जैसे मैंने बात की कि तीन, एक से लेकर तीन seminiferous tubules रहेगा, एक seminiferous tubules है, दूसरा सेमिनिफेरस और भी एक हो सकता है, तीसरा। दो seminiferous tubules की बीच में जो एरिया है, यानी कि ये वाला एरिया जो आप देख सकते हो, इसको हम बोलेंगे इंटरस्टिशियल स्पेस। क्या बोलेंगे? ये वाला जो एरिया है ये इंटरस्टिशियल स्पेस होता है, ठीक है, इंटरस्टिशियल स्पेस होता है। इस फिगर में मैं आपको बता देती हूँ यहाँ पे, ठीक है ना, दो seminiferous tubules की ये बीच वाला एरिया जो आप देख सकते हो ये इंटरस्टिशियल स्पेस कहलाता है। वही इंटरस्टिशियल स्पेस में क्या होता है, जो सेल्स पाया जाता है उसको हम बोलेंगे ledig cells या इंटरस्टिशियल सेल्स। ledig cells की दूसरा नाम इंटरस्टिशियल सेल्स भी होता है। इन बिटवीन दो seminiferous tubules में है तो इसलिए हम उसको इंटरस्टिशियल सेल्स कहते हैं। इंटरस्टिशियल सेल्स जो होता है यहाँ से टेस्टोस्टेरोन यानी कि मेल सेक्स हार्मोन जो होता है वो सीक्रेट होता है। समझ में है ना बातें? मेल सेक्स हार्मोन यहीं पे सीक्रेट होता है। तो देखिए आप, तो जैसे हमने बात किए थे कि seminiferous tubule surrounded by connective tissue जिसको हम ट्यूनिका प्रोपिया कहते हैं। ये आपको टिश्यू के बारे में थोड़ा बहुत लिखना पड़ेगा। Below the seminiferous tubule germinal epithelium present रहता है, मतलब कि seminiferous tubules के अंदर ये पाइप है, इसके अंदर यहाँ पे आपको जर्मिनल एपिथेलियल देखने को मिलेगा। जर्मिनल एपिथेलियम हाँ, एक प्राइमोडियल जर्म सेल्स होता है, मेल जर्म सेल्स, जहाँ से स्पर्म बनेगा, और Sertoli सेल्स या Sustenucular सेल्स। Sertoli सेल्स की दूसरा नाम जो होता है Sustenucular सेल्स होता है। मैं पहले आपको समझा देती हूँ, उसके बाद हम बात करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हमने जैसे बात की है कि आपको ये testis रहा है, उसके अंदर इस तरीके से लोब्यूल्स रहा है, 250 लोब्यूल्स है, मैंने दो लोब्यूल्स बनाई यहाँ पे। तो यहाँ पे जो है seminiferous tubules ये एक हो गया, ये दो हो गया। seminiferous tubules के अंदर आपकी एक रहा है जर्म सेल्स, जर्म सेल्स जो क्या करेगा, स्पर्म प्रोडक्शंस करेगा, ठीक है। और उसके अलावा आपकी पाया जाता है क्या यहाँ पे Sertoli सेल्स। Sertoli सेल्स को हम Sustenucular सेल्स भी कहते हैं, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे आप जैसे देख सकते हो ये दो बीच में जो रहता है उसको हम इंटरस्टिशियल सेल्स कहते हैं, ठीक है, इंटरस्टिशियल सेल्स। इंटरस्टिशियल सेल्स क्या करेगा, क्योंकि देखिए स्पर्माटोजेनेसिस जो होता है प्यूबर्टी के बाद होता है, यानी कि स्पर्म प्रोडक्शन एक मैच्योर एज होने के बाद होता है, चाइल्डहुड में ऐसा नहीं होता है। तो जब भी हमारे गोनाडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन हाइपोथैलेमस में रिलीज होगा, उसके बाद एंटीरियर पिट्यूटरी से एफएसएच, ठीक है, एफएसएच एलएच जो होता है हार्मोन रिलीज होने के बाद वो एक्शन दिखाएगा इंटरस्टिशियल सेल्स, उसके बाद क्या सिक्रेट करेगा, टेस्टोस्टेरोन, ठीक है। तो आपको यदि पूछा जाएगा कि इंटरस्टिशियल सेल्स की फंक्शंस क्या होता है, एंड्रोजन यानी कि मेल सेक्स हार्मोन या टेस्टोस्टेरोन। एंड्रोजन का मतलब है कि टेस्टोस्टेरोन एक ही मेल सेक्स हार्मोन नहीं है, डाईहाइड्रोक्सी टेस्टोस्टेरोन होता है, टेस्टोस्टेरोन होता है, उनकी बहुत सारे कंपोनेंट्स होता है, ठीक है। इसलिए हमको कुल मिला के बोलते हैं एंड्रोजन, यानी कि टेस्टोस्टेरोन एक टाइप ऑफ एंड्रोजन होता है, उसमें और भी ढेर तरीके के मेल सेक्स हार्मोन आपको देखने को मिलेगा। तो इंटरस्टिशियल सेल्स जो होता है टेस्टोस्टेरोन सिक्रेट करवाता है। तो टेस्टोस्टेरोन को ये तो सीक्रेट हो गया, लेकिन उनकी जो रिसेप्टर है इसको हम बोलते हैं एंड्रोजन बाइंडिंग प्रोटीन, ये पाया जाता है आपकी Sertoli cells के पास, क्योंकि वो रिसीव करेगा टेस्टोस्टेरोन सीक्रेट होगा लेडिक सेल्स से, वो रिसीव करेगा उसको Sertoli cells, उसके बाद जर्म सेल्स में क्या होगा, मेयोसिस सेल डिवीजन स्टार्ट हो जाएगा, स्पर्म प्रोडक्शन स्टार्ट होगा। क्लियर हुआ ना बातें, ठीक है। अच्छा, एक बार जब स्पर्म, ये seminiferous tubules की मैं बात कर रही हूँ, एक बार जर्म सेल्स में जब स्पर्म बन जाएगा, स्पर्म की जो हेड है वो Sertoli cells के अंदर ऐसे डूबा होकर पाया जाता है, क्योंकि उसको नॉरिशमेंट लेना है। डायरेक्टली जर्म सेल्स को ब्लड सप्लाई नहीं रहता है, क्योंकि स्पर्म जो होता है वो नेक्स्ट जनरेशन को उनकी जो जो भी जेनेटिक मटेरियल रहता है वो नेक्स्ट जनरेशन को चला जाएगा ऑप्शंस बनाने के लिए। तो उनमें ब्लड के थ्रू यदि मान लीजिए कोई केमिकल आ जाए, उसमें कुछ भी म्यूटेशन वगैरह होने की चांसेस रहता है, इसलिए डायरेक्ट ब्लड सप्लाई उसको नहीं होता है। Sertoli cells उसको नॉरिशमेंट प्रोवाइड करता है। तो Sertoli cells के बहुत सारे फंक्शंस है, एक तो नॉरिशमेंट प्रोवाइड करेगा, दूसरा होता है कि एंड्रोजन बाइंडिंग प्रोटीन वहीं पे होता है, तो लेडिक सेल्स तो टेस्टोस्टेरोन सीक्रेट कर देगा, लेकिन रिसीव कौन करेगा, आपकी Sertoli cells, ठीक है। उसके अलावा Sertoli cells में एक जब एम्ब्रियोनिक टाइम पे क्या होता है, anti Mullerian hormone secrete होता है। होता क्या है देखिए, मेल के केस में क्या होता है, testis जब शुरुआत टाइम पे यानी कि एम्ब्रियोनिक टाइम पे मान लीजिए एक baby boy foetus mother uterus के अंदर है, तो छः से सात महीने के टाइम पे क्या होता है, वो जो testis है वो एब्डोमेन के अंदर रहता है, लेकिन छः सात महीने के बाद ये क्या होता है, आ जाता है outside of the abdominal cavity, scrotal sac को आ जाता है, ठीक है। तो उस टाइम पे क्या होगा, वो चीज़ें सारी चीज़ें फॉर्मेशन हो रहा है। Sertoli cells क्या कर रहा है कि anti Mullerian hormone secrete कर रहा है ताकि मुलेरियन डक्ट जो है ना बन पाए, क्योंकि मुलेरियन डक्ट जो होता है वो male sorry female reproductive organ बनाने में हेल्प करेगा, जैसे ठीक है ना फैलोपियन ट्यूब हो गया, ये सारी चीज़ें बनाने में हेल्प करता है। वो उसको स्टॉप करता है कि आपको फीमेल रिप्रोडक्टिव चीज़ें नहीं बनाना है, आपको मेल बनाना है, तो anti Mullerian hormone भी यहाँ पे सिक्रेट होता है, ठीक है। सो देखिए, तो जैसे हमने बात की है कि सस्टेनुकुलर सर्टन इनहिबिन, हाँ यहाँ पर और एक हार्मोन सिक्रेट होता है इनहिबिन। इनहिबिन की फंक्शंस क्या होता है, जो फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन को इनहिबिन नेगेटिव फीडबैक देता है, ताकि मान लीजिए स्पर्म प्रोडक्शन सब सभी सारे चीज़ें की एक लिमिट रहता है, ठीक है ना, और स्पर्म प्रोडक्शन की ज़रूरत नहीं है तो वो एफ एस एच को इनहिबिट करेगा कि और मतलब कि स्टिमुलेट मत करो, ठीक है, और स्पर्म प्रोडक्शन नहीं होना चाहिए, तो इनहिबिन सिक्रेट करता है। anti Mullerian hormone secrete करता है जो कि नेगेटिव, जो कि क्या है, एंटी एम्ब्रियोनिक टाइम पे वो मुलेरियन डक्ट फॉर्मेशन करने नहीं देगा। याद रखिए मुलेरियन डक्ट जो होता है वो फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट बनाने के लिए रहता है, ठीक है। अच्छा, तो ये वो एक्स एंड वाई क्रोमोसोम की बात होता है, हम बाद में बात करेंगे। और एंड्रोजन बाइंडिंग प्रोटीन रहता है जो कि रिसीव करेगा, और outside of the seminiferous tubules interstitial space रहता है जो कि स्मॉल ब्लड वेसल्स रहेगा, ठीक है, ledig cells और टेस्टोस्टेरोन सिक्रेट करता है, और आपने एंड्रोजन भी कह सकते हो, ठीक है। अच्छा, यदि हम बात करेंगे जो testis की, ठीक है, seminiferous tubules आपस में जुड़ के यहाँ पे एक बनाते हैं जिसको इस वाला एरिया को हम बोलते हैं रेटे testis. फिर रेटे testis से आपकी इस तरीके से भाषा इफरेंसिया, यहाँ पे ये वाला जो फिगर आप देख सकते हो यहाँ पे ये होता है भाषा इफरेंसिया। फिर भाषा इफरेंसिया जो है ये इस तरीके से कॉइल हुई है जो कि epididymis बनाई है, ठीक है, ये होता है epididymis वाला हिस्सा epididymis. फिर भाषा vas deferens होते हुए ये चला जाएगा कहाँ, एब्डोमिनल कैविटी को चला जाएगा। तो स्पर्म प्रोडक्शंस की भी जो है ना, आ, कैसे आपको ऐसे पूछा जाता है कि कहाँ से कहाँ कैसे मूव करता है स्पर्म, seminiferous tubules में फॉर्मेशन होगा, होने के बाद रेटे testis को आएगा, रेटे testis से आपका भाषा इफोरेंसिया, भाषा इफोरेंसिया से epididymis, epididymis से vas deferens, ठीक है ना, vas deferens ऐसे होते हुए फिर seminiferous tubules, इजैकुलेटरी डक्ट, इस तरीके से उनकी पाथवे होता है, ठीक है। I hope आपको टीएस Of Testis अच्छे से समझ में आएगा histology के बारे में। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आपकी दोस्त के साथ भी शेयर कीजिए। Thank you.